सिकंद्रा में इस बार रच्छा बंदर पर महंगाई का साफ असर देखा जा रहा है दुकंदारों के अनुसार इस बार राखियों पर 25 प्रसत तक महंगाई है वही राखियों की दुकानों पर अभी भी खरीदारी के लिए ग्राहक नहीं आ रहे है विक्री ना होने से दुकंदार मायूस नजर आ रहे हैं तो वही दुकंदारों का कहना है कि जो राखिय पहले हमें 5 रुपे में मिलती थी अब वह इस साल 7 रुपे में मिल रही है इससे की विक्री नहीं हो पा रही हमने लाखों का मान लेकर रख लिया है उम्मित के मुताबिक विक्री भी नहीं हुई है वहीं या बेरोजगारी का सबसे बड़ा कारण भी है वहीं कोरोना काल में लोगों की नौकरी छुड़ गई और काफी लोग बेरोजगार हो गए हर साल झाल झाल